हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? आज का जो topic है introductionoftrigonometry, आज हम इसी चैप्टर के बारे में पढ़ेंगे, trigonometry के बेसिक के बारे में। आखिर trigonometry है क्या, क्यों यूज करते हैं, कहाँ पे यूज करते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं BASICS OF TRIGONOMETRY। Trigonometry, ये trigonometry जो वर्ड है ये कहाँ से आया? ये trigonometry word ग्रीक का है, ग्रीक का वर्ड है। ग्रीक में इसका मीन्स होता है ट्री मतलब थ्री, ट्री मतलब थ्री, गोनो मतलब होता है, गोनो मतलब साइड, और मैट्री मतलब मेजर, मैट्री मतलब मेजर। इसका मीन्स ये हुआ तीनों साइड का माप। अगर हम गणितीय भाषा में समझे तो trigonometry मीन्स होता है जो एंगल और साइड्स में रिलेशन एस्टेब्लिश करना। जैसे और एक चीज और इसमें trigonometry जो यहाँ पे यूज करेंगे ये 90% केस में इसमें राइट एंगल ट्रायंगल में ही यूज होता है। सी इसका बी एंगल 90 है। और एक चीज इसमें समझने वाली बात है, जो इसमें तीन चीज है, तीन साइड है, एक ये, एक ये और एक ये। इसमें पता कैसे करेंगे कौन सा परपेंडिकुलर होगा, कौन बेस होगा, कौन हाइपोटेनस होगा, इसमें बहुत आसानी से पहचान कर सकते हैं। जो एंगल 90 है उसके अपोजिट साइड जो होगा वो हाइपोटेनस होगा, हाइपोटेनस होगा। अब बात रही जो बेस और परपेंडिकुलर कौन होगा, जिस एंगल के रिस्पेक्ट में कहेगा, मान लीजिए अगर एंगल सी के रिस्पेक्ट में कहेगा बेस और परपेंडिकुलर बताने के लिए, तो एंगल सी का जो अपोजिट साइड होगा वो परपेंडिकुलर हो जाता है, और, और ये जो साइड बच गया ये बेस हो जाता है। ये एंगल सी के रिस्पेक्ट में। अगर एंगल ए के रिस्पेक्ट में कहेगा बताने के लिए तो ये इसके सामने का साइड ये हुआ तो ये परपेंडिकुलर हो जाएगा, ये बेस हो जाएगा, हाइपोटेनस सेम ही रहेगा। ठीक, तो चलते हैं अब, आ, अब बात आती है trigonometry का हम यूज क्यों करते हैं। मेजरमेंट जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक डायरेक्ट मेजरमेंट और एक इनडायरेक्ट मेजरमेंट। डायरेक्ट मेजरमेंट जो होते हैं, डायरेक्ट मेजरमेंट होता है जिसको हम मापते हैं, जैसे कोई लकड़ी का टुकड़ा मापे या किसी कोई लंबाई मापे, कहीं का दूरी मापे, ये डायरेक्ट मेजरमेंट हो गया। इनडायरेक्ट मेजरमेंट जैसे हो गया, कोई एवरेस्ट का ऊंचाई मापना है तो उस पर थोड़े कोई जो चढ़ के मापा होगा, जैसे यहाँ से सूर्य की दूरी अगर कोई पूछेगा, बोल देंगे 15 लाख करोड़ किलोमीटर है, उसको तो कोई अथी से मापा नहीं होगा, इंची टेप लेके मापा नहीं होगा। तो ये जो आता है इनडायरेक्ट मेजरमेंट में, और इसमें ही trigonometry का यूज करते हैं ऐसे ऐसे जगह पे। जैसे समुद्र की लंबाई मापना है, उसमें कोई जाके तो मापता नहीं होगा, इसमें हम किसका यूज करेंगे, trigonometry फंक्शन का यूज करते हैं। तो आइए स्टूडेंट अब हम पढ़ते हैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो के बारे में। ट्रिग्नोमेट्रिक बेसिकली छः है, जिसके बारे में जैसे sine, cos, tan, cosec, sec और कॉट। साइन, कॉस और टेन, ये तीनों का, ये जो आगे तीन लिखा हुआ ये रिवर्स है। साइन का रिवर्स कॉसेक, कॉस का रिवर्स सेक और टेन का रिवर्स होता है कॉट थीटा। ठीक, साइन, कॉस और टेन का यूज सबसे पहले भारत के जो बहुत बड़े मैथमेटिशियन थे आर्यभट्ट, उन्होंने यूज किए थे लगभग 500 एडी में। तो आइए हम रिलेशन देखते हैं क्या होता है, साइन थीटा में क्या होता है, कॉस थीटा में क्या होता है, टेन थीटा में क्या होता है। चलिए फिगर पहले बना लेते हैं। ये जब ये trigonometry है तो इसमें बेसिकली हम राइट एंगल ट्रायंगल का ही यूज करेंगे। एक राइट एंगल ट्रायंगल बना लिए जिसका हम बी क्या माने 90 है, ये ए और बी हो ही गया यहाँ सी, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल है। अब तभी तो बताए ही थे इससे पहले, जो जिस एंगल के रिस्पेक्ट में कहेगा, मान लीजिए ए के रिस्पेक्ट में कहेगा, ए के रिस्पेक्ट में अगर कहता है तो ये परपेंडिकुलर हो जाएगा, पी हो जाएगा जिसको हम कहते हैं। और ये एंगल 90 है, इसके अपोजिट जो साइड होगा वो हाइपोटेनस मतलब एच हो जाएगा, और ये तब बेस हो जाएगा बी जिसको कहते हैं। तो वही साइन थीटा जो होता है वो पी बाई एच होता है, कॉस थीटा जो होता है बी बाई एच होगा, टेन थीटा जो होगा ये पी बाई बी हो जाएगा, perpendicular by base. Cos theta जो होता है वो साइन थीटा का रिवर्स होता है, इसीलिए हम क्या करेंगे एच बाई पी लिखेंगे। सेक थीटा जो होता है वो कॉस थीटा का उल्टा होता है, तो यहाँ बी बाई एच है तो यहाँ एच बाई बी होगा, और यहाँ टेन थीटा बराबर होता है पी बाई बी, तो यहाँ बी बाई पी हो जाएगा, मतलब बेस बाय परपेंडिकुलर। अब हम चलते हैं कुछ आइडेंटिटी की ओर बढ़ते हैं। जैसे टेन थीटा है, इसको कभी-कभी यूज हम sine theta by cos theta भी करते हैं, और कॉट थीटा में कॉस थीटा और बाय साइन थीटा भी लिखते हैं, जहाँ जरूरत जैसा पड़ता है वैसा यूज करते हैं। ये जो साइन कॉस टेन का जो ये पी बाई एच जो रिलेशन है उसको हम एक छोटा सा ट्रिक से भी याद रख सकते हैं। यहाँ पे जैसे है ये पी है ऊपर, यहाँ बी है और पी है, इसका मीन्स ये होगा पाकिस्तान, भूखा और प्यासा। जैसे हम यहाँ एक मिनट के लिए बता, पी बी P, इसका मीन्स हो गया पाकिस्तान भूखा प्यासा। और नीचे है H H B, H H B means ये हो जाएगा हिंदुस्तान हरा भरा। पी बी पी मीन्स हो गया पाकिस्तान भूखा प्यासा, हिंदुस्तान हरा भरा। अब जो है इसको याद कैसे रखेंगे, जैसे पी बाई एच है इसको हम साइन याद रख लेंगे, बी बाई एच है इसको हम कॉस याद रख लेंगे, और पी बाई बी है इसको हम टेन याद रख लेंगे। ये जब तीनों पता चल जाएगा तो ये इसका रिवर्स होता है कॉसेक, सेक और कॉट। तो यहाँ पे जैसे साइन के नीचे हम लिख देंगे कॉसेक, कॉस के नीचे लिख देंगे सेक और टेन के नीचे कॉट। इसको याद करने का सिंपल सा ट्रिक है, पाकिस्तान भूखा प्यासा, हिंदुस्तान हरा भरा, जिसको sine cos tan cot sec cosec याद रख सकते हैं आसानी से। तो आइए हम यहाँ पे कुछ आइडेंटिटी के बारे में पढ़ते हैं, जिसे अभी जस्ट बताए थे। साइन थीटा जो होता है कॉसेक का, साइन थीटा का जो रिवर्स होता है वो कॉसेक थीटा होता है, इसलिए साइन थीटा बराबर वन बाय कॉस थीटा भी यूज करते हैं क्वेश्चन में, जहाँ पे जैसा होगा वैसे यूज करेंगे। कॉस थीटा बराबर होगा one by sec theta, tan theta बराबर वन बाय कॉट थीटा। इसी प्रकार इधर भी कॉसेक थीटा बराबर one by sine theta, sec theta बराबर वन बाय कॉस थीटा और कॉट थीटा बराबर वन बाय टेन थीटा। चलिए और कुछ आइडेंटिटी के बारे में हम देखते हैं। Sine theta into cosec theta बराबर वन होता है, tan theta into cot theta equal to one होता है, इन, और cos theta into sec theta equal to one होता है। ये तीनों आइडेंटिटी है। अब क्यों होता है वो भी हम बता देते हैं तुरंत। जैसे साइन थीटा को हम क्या लिखते हैं, पी बाय एच मल्टीप्लाई है, कॉस थीटा को क्या लिखते हैं, H by P equal to one है, ये पी पी कर जाएगा, ये एच एच कर जाएगा, वन इक्वल टू वन, मतलब L H S R H S equal, मतलब ये दोनों क्या है वेरीफाई पहले से ही, बस यहाँ पे समझा दिए। उसी प्रकार टेन कॉट वन हो जाएगा, कॉस और सेक वन हो जाएगा। चलिए स्टूडेंट, तो हम अब क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। जो पहला क्वेश्चन है, given that tan A equal to twelve by five, find the other trigonometric ratio of the angle A. अब क्या करेंगे, सबसे पहले एक हम ट्रायंगल बनाएंगे, राइट एंगल ट्रायंगल। इसमें क्या कह रहा है, जो ये एंगल 90 है बी सी, एक ट्रायंगल बना लिए ए बी सी, अब इसमें क्वेश्चन में कह रहा है जो किस एंगल के रिस्पेक्ट में, एंगल ए के रिस्पेक्ट में हमको निकालना है। एंगल ए के रिस्पेक्ट में ये क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर, ये पी हो जाएगा, ये पी, ये एंगल 90 है, इसके अपोजिट साइड होगा, ये क्या हो जाएगा, हाइपोटेनस एच हो जाएगा, और ये क्या हो जाएगा, बेस हो जाएगा। इसके रिस्पेक्ट में निकालना हमको टेन ए दिया हुआ है ट्वेल्व बाई फाइव, हमको निकालना क्या सब है, साइन निकालना है, साइन ए निकालना होगा, कॉस ए, टेन तो दिया ही है, कॉट ए, सेक ए और कॉसेक ए, ये एक दिया हुआ है और पांच निकालना है। तो चलिए हम निकालते हैं। सबसे पहले सबसे पहले लिखेंगे we know that tan A बराबर क्या होता है, लिखेंगे सबसे पहले we know that tan A equal to क्या होता है, बताए थे इससे पहले, टेन ए इक्वल टू होता है P by B, P by B perpendicular by base. इसमें परपेंडिकुलर कौन होगा, बी सी, लिखेंगे perpendicular B C by P by B, base कितना है, ए बी, ए बी। अब ये हमको दिया हुआ है, ये हमको दिया हुआ है B C by A B. अब इसका वैल्यू भी दिया है ट्वेल्व बाई फाइव, तो हम क्या करेंगे, इस रेशियो को के मान लेंगे, लिखेंगे बी सी बराबर ट्वेल्व के और A B equal to five K. अब बेस और परपेंडिकुलर दिया हुआ है, हम हाइपोटेनस निकाल सकते हैं राइट एंगल में। एक थ्योरम है पाइथागोरस थ्योरम, जिन्होंने पाइथागोरस नहीं दिया था, जो उन्होंने कहा कहे थे जो किसी राइट एंगल ट्रायंगल में जो हाइपोटेनस का जो स्क्वायर होता है वो बेस का स्क्वायर और परपेंडिकुलर के स्क्वायर के बराबर होता है। ये थ्योरम दिए थे, एच स्क्वायर बराबर P square plus B square. जो एच निकालना होता है तो पी स्क्वायर और plus B square root अंदर होता है। वही हम थ्योरम यूज करेंगे, लिखेंगे पहले बाय पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, एच स्क्वायर इक्वल टू क्या होता है, प्लस बी स्क्वायर, तो एच इक्वल टू क्या हो जाएगा, रूट अंडर पी कितना दिया हुआ है, ये देखो बी सी क्या है, परपेंडिकुलर, और बी सी हमको कितना दिया, ट्वेल्व के दिया है, ये ट्वेल्व के का स्क्वायर हो जाएगा, प्लस बेस कितना दिया हुआ है, बेस फाइव दिया है, तो ये फाइव के का स्क्वायर हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा वन फोर्टी फोर के स्क्वायर और प्लस ट्वेंटी फाइव के स्क्वायर रूट में हो जाएगा। अब इसको जब प्लस करेंगे तो वन सिक्सटी नाइन के स्क्वायर रूट में हो जाएगा और इक्वल टू हो जाएगा थर्टीन के। ये क्या आ गया, ये हाइपोटेनस हमारा निकल गया, कितना, थर्टीन के। अब हम क्या करेंगे, अभी जो हाइपोटेनस जो निकला है, एसी जो निकला था वो थर्टीन के आया था, ये थर्टीन के आ गया। अब हमको निकालना क्या है, ये एक दिया हुआ है ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो और जो पाँच जो बच गया वो निकालना है, मीन्स साइन हमको ए निकालना। साइन ए बराबर क्या होता है, पी बाय एच होता है। पी कितना है, पी बी सी हुआ, बी सी कितना है ट्वेल्व के, ट्वेल्व के बाय हाइपोटेनस, हाइपोटेनस अभी जस्ट निकाले हैं, यहाँ पे है थर्टीन के बाय थर्टीन के, ये के के कट जाएगा तो कितना हो जाएगा ट्वेल्व बाय थर्टीन हो जाएगा। अब साइन आ गया तो कॉस निकाल लेंगे, कॉस ए, कॉस ए क्या होता है, बेस बाय हाइपोटेनस। बेस कितना है, बेस है फाइव के, बेस क्या हो, कौन हो गया, ए बी हो गया, तो ए बी फाइव के है, फाइव के अपॉन थर्टीन के, ये के के कट जाएगा, ये फाइव बाय ये थर्टीन हो जाएगा। अब साइन कॉस निकल गया, टेन निकालते हैं, टेन ए निकालेंगे। टेन ए क्या होता है, पी बाय बी, पी कितना है, पी बी सी है और बी कितना है, ए बी है, तो बी सी ट्वेल्व है और ए बी फाइव है, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व के बाय फाइव के, के के कट जाएगा ट्वेल्व बाय फाइव। ऐसे ये twelve by five tan A दिया ही था, ये निकालना भी नहीं था, कॉट ए निकालना था। तो हमें पता है जो टेन का जो रिवर्स होता है वो कॉट होता है, तो इसको हम ऊपर नीचे कर सकते हैं। इसका पी बाई बी होता है तो इसका क्या होगा, बी बाई पी होता है, तो बी बाई पी जब भी होगा तो ये फाइव के बाय ट्वेल्व के हो जाएगा, जो के के कैंसिल हो जाएगा, फाइव बाय ट्वेल्व हो जाएगा। ये चार निकल के दो और निकालना है, तो एक होता है सेक ए। सेक ए क्या होता है, सेक ए जो होता है कॉस ए का रिवर्स होता है, तो कॉस ए क्या होता है, बी बाय एच, तो इसमें क्या होगा, एच बाय बी, तो एच ए सी हुआ और बी ये हुआ, ए बी हुआ, तो एच कितना आया है थर्टीन के, और बेस, बेस कितना ए बी, ए बी कितना फाइव के, के के कैंसिल थर्टीन बाय फाइव, ये निकल गया। अब कौन सा निकालेंगे, कॉसेक निकालेंगे, कॉसेक ए, कॉसेक ए क्या होता है, कॉसेक ए जो होता है वो साइन ए का रिवर्स होता है, साइन ए का कौन क्या होता है, रिवर्स होता है, तो साइन ए बराबर क्या होता है, पी बाय एच, तो इसमें क्या होता होगा एच बाय पी, जो एच जो है वो थर्टीन के है और पी कितना है ट्वेल्व के, के के कैंसिल, ये थर्टीन बाय ट्वेल्व। ये जो है एक ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो दिया था ten A twelve by five, और क्या कह रहा था, find the other trigonometric ratio of angle A, इसके रिस्पेक्ट में, एंगल ए के रिस्पेक्ट में कह रहा था, और जो पाँच जो बच गया वो निकालने के लिए, तो ये आसानी से हम निकाल लिए। तो चलिए स्टूडेंट अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, दूसरा एग्जाम्पल की ओर बढ़ते हैं। दिया है जो in right triangle A B C, एक राइट ट्रायंगल ए बी सी है जिसका राइट एंगल एट बी, जिसका एंगल बी जो है 90 डिग्री है, यहाँ लिख दिया है right angle at B. If tan A equal to 1 दिया हुआ है तो हमको वेरीफाई करना है 2 sine A into cos A equal to 1, ये हमको प्रूव करना है। चलिए हम सबसे पहले एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाते हैं। अब हमें क्वेश्चन में दिया है एंगल बी कितना 90, तो ये, ये एंगल बी जो हो जाएगा 90 हो जाएगा। इसके सामने का जो साइड हो जाएगा वो हाइपोटेनस हो जाएगा, एच हो जाएगा। अब हमको एंगल साइन ए है तो हमको एंगल ए के बारे में बता रहा था, हम इसको एंगल ए मान लेते हैं, ए बी सी। इस एंगल के रिस्पेक्ट में, इस एंगल के रिस्पेक्ट में जो है ये जो हो जाएगा ये परपेंडिकुलर, ये पी हो जाएगा और ये बेस हो जाएगा। अब चलिए हम क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। In a right triangle A B C, in a right triangle A B C, A B में से यहाँ आगे लिख सकते हैं angle B equal to 90 degree given दिया हुआ है ए। अब tan A इक्वल टू 1 दिया हुआ है, इक्वल टू 1, और हमें पता है टेन ए इक्वल टू क्या होता है, P by B, perpendicular by base. Perpendicular कौन, कौन है इसमें, बी सी, बी सी अब बाय बेस बी ए बोलो या ए बी बोलो, ए बी बराबर 1 हो जाएगा। इसको 1 बाय 1 लिख सकते हैं। इसका मीन्स ये हुआ A B equal to B C, A B और बी सी क्या हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करने पर A B equal to B C हो जाएगा। अब A B equal to B C हम क्या करेंगे, मानेंगे let A B equal to B C equal to हम के मान लिए। क्या मान लिए, के। ए बी क्या है, ए बी बेस है, बी सी क्या है, परपेंडिकुलर है। हमको क्या ज्ञात करना है, ए सी ज्ञात करना है, मतलब हाइपोटेनस निकालना है। तो by, by using Pythagoras theorem, by using theorem, by using Pythagoras theorem, Pythagoras theorem क्या कहता है, H square equal to P square plus B square. H square P square plus B square, B कितना है ए बी, अब प्लस बी सी का स्क्वायर हो जाएगा। H square equal to P square plus B square, यानी बी सी का स्क्वायर प्लस ए बी का स्क्वायर।
चलिए अब इधर हम सॉल्व करते हैं इस क्वेश्चन को, आगे बढ़ाते हैं। अब BC कितना है, यहाँ पे BC को हम क्या माने, K माने हैं, AB क्या माने हैं, K माने हैं, तो एच स्क्वायर बराबर हो जाएगा के स्क्वायर और प्लस के square. H square equal to H equal to क्या हो जाएगा, root under K square और प्लस के स्क्वायर, तो एच इक्वल टू हो जाएगा टू के स्क्वायर रूट में, तो एच इक्वल टू हो जाएगा रूट टू के। एच कितना आ गया, रूट टू के आ गया। ये बच्चों ये साइन देना कभी भूलना मत, जब बीच में इक्वल का साइन आ जाए तो ये साइन देना नहीं भूलना है, ठीक ना, ठीक। अब क्वेश्चन हमको क्या सब पूछ रहा, two sine A into cos A equal to one prove करना है। हम इसमें क्या सब जरूरत है, साइन ए और कॉस ए, तो हम साइन ए और कॉस ए पहले निकाल लेंगे। हम क्या निकालेंगे, साइन ए और कॉस ए पहले निकाल लेते हैं। तो साइन ए इक्वल टू क्या होता है, परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस। परपेंडिकुलर इसमें कौन है, B C by A C, B C by A C equal to B C कितना है, के माने हैं, बाय रूट टू के, के के कट गया, equal to one by root two आ गया। अब साइन ए तो आ गया, अब कि कौन सा निकालना, cos A, cos A equal to क्या हो जाएगा, बेस बाय हाइपोटेनस। बेस कितना हो जाएगा, A B by hypotenuse A C बराबर क्या हो जाएगा, ए बी कितना है, के माने हुए हैं, और ए सी कितना है, रूट टू के है, तो के बाय रूट टू के, के के कटे कितना हो गया, वन बाय रूट टू हो गया, ठीक। अब हम क्वेश्चन पे चलते हैं, क्या प्रूव करना है, two sine A into cos A equal to one. तो अब हम साइन ए और कॉस ए का क्या करेंगे, वैल्यू इसमें पुट करेंगे, वन ये लिख देंगे, ये लिख देंगे, साइन और कॉस का वैल्यू क्या करेंगे, यहाँ पुट कर देंगे। जब साइन और कॉस का वैल्यू पुट कर देंगे तो अब इसको क्या करेंगे, सॉल्व करते हैं आगे। रूट टू को रूट टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो रूट फोर हो जाएगा, और रूट फोर का वैल्यू होता है टू होता है, क्या हो जाएगा, two by two equal to one होगा, ये टू टू कट गया, वन इक्वल टू क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। मतलब एल एच एस और एल एच एस और आर एच एस क्या हो जाएगा, L H S equal to R H S, ये प्रूफ हो गया, ठीक ना। तो स्टूडेंट मेरा ये video introductionoftrigonometry आज यहीं पे समाप्त हुआ इसी क्वेश्चन पे। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को बजाना ना भूलें।